दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नारीवाद यानी Feminism के बारे में। नारीवाद एक ऐसी विचारधारा है जो आदमी और औरत के बीच समान अधिकारों पर बल देती है। नारीवाद के अकॉर्डिंग फीमेल और मेल के बीच ऐसी बहुत सारी असमानता है जो ना तो नेचुरल है और ना ही हमारे लिए जरूरी है। इसलिए इस असमानता को बदला जा सकता है ताकि मेल और फीमेल एक जैसी लाइफ जी सके। Feminism के अकॉर्डिंग असमानता का जो मेन रीजन है, मेन कारण है, वो है पितृसत्ता या फिर पितृतंत्र। मतलब ये कि नारीवाद ये मानता है कि समाज में जेंडर के आधार पर यानी लिंग के आधार पर मेल और फीमेल के बीच अंतर किया जाता है। और नारीवाद ये भी मानता है कि समाज एक पितृतंत्र यानी पैट्रिआर्की है और इस भेदभाव में, इस समाज में जो पितृतंत्र है, जो पैट्रिआर्की है, वो सबसे पहले है, क्योंकि समाज में पितृतंत्र पाया जाता है और इसी वजह से महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। पितृतंत्र यानी पैट्रिआर्की का मतलब होता है ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसमें परिवार या जो बड़ा समाज होता है उसका वरिष्ठ यानी परिवार में जो प्रमुख होता है, जैसे पिताजी या फिर पिताजी के पिताजी यानी दादाजी, मतलब ये कि घर में या समाज में जो सबसे बड़ा मेल पर्सन होता है वो परिवार का हेड होता है और वही समाज से, परिवार से रिलेटेड सारे फैसले लेता है। इसीलिए नारीवाद ये मानता है कि समाज में पितृतंत्र पाया जाता है और ये समाज का प्रमुख लक्षण यानी सोसाइटी की मेन क्वालिटी है। बस इसी का यानी मेल और फीमेल के अंतर का विरोध करने के लिए नारीवाद और नारीवादी सामने आए। जीवन के हर क्षेत्र में पुरुष के बराबर स्त्री के अधिकारों के समर्थन से उत्पन्न हुए सामाजिक आंदोलन को नारीवाद कहा जाता है। यानी आदमियों के बराबर औरतों के अधिकार के फेवर में जो समाज में आंदोलन या समाज में तर्क वितर्क हुए उसे नारीवाद कहा जाता है। और जो औरतों के अधिकारों के फेवर में तर्क वितर्क करने वाले, आंदोलन करने वाले जो लोग हैं उन्हें नारीवादी कहा जाता है। मतलब नारी के जीवन को वैल्यू देने के लिए नारीवादी होते हैं। जो फीमेल की लाइफ को इंपॉर्टेंस देते हैं, उन्हें अधिकार दिलवाते हैं, वही नारीवादी होते हैं। ये एक ऐसी सोच है जो मेल फीमेल के बीच असमानता को एक्सेप्ट नहीं करती, बल्कि नारी के बौद्धिक और व्यवहारिक रूप में सशक्तिकरण पर बल देती है। मतलब नारीवाद की जो व्याख्या है, जो एक्सप्लेनेशन है, वो दो रूपों में की गई है, एक संकुचित अर्थ में और दूसरी राजनीतिक विचारधारा के रूप में। नारीवाद महिलाओं द्वारा महिलाओं के लिए किया गया एक सामाजिक आंदोलन है जो लिंगवाद सिद्धांत मतलब पुरुष के प्रधान होने पर तथा सामाजिक शोषण पर बल देता है। तो अब नारीवाद यानी Feminism को समझने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को क्लियर कर लेते हैं, जिससे क्या होगा कि आगे समझने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। नारीवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसे हम अम्ब्रेला थ्योरी कहते हैं, मतलब छातानुमा विचारधारा है, क्योंकि इसके अंदर नारीवाद के जितने भी प्रकार के आंदोलन होते हैं, Feminism मोमेंट्स होते हैं, मतलब नारी से रिलेटेड जितने भी आंदोलन होते हैं वो सब इस नारीवाद यानी Feminism में आते हैं। मतलब ये जो नारीवाद विचारधारा है वो एक छातानुमा विचारधारा है, यानी इसके अंदर नारीवादी नारी से संबंधित सारे आंदोलन, दर्शन, नारी की गरिमा, नारी की स्वतंत्रता, नारी की प्रतिष्ठा और नारी के विचारों को बनाए रखना चाहते हैं। तो अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि नारीवाद कौन सी थ्योरी है, अम्ब्रेला थ्योरी। तो आप सबसे पहले तो ये समझते हैं कि आखिर नारीवाद का जन्म हुआ क्यों, क्योंकि पश्चिमी इतिहास में जो महिलाएं थी वो ज्यादातर घरेलू यानी घर के क्षेत्र तक सीमित थी, जबकि सार्वजनिक जीवन पुरुषों के लिए आरक्षित था। मध्यकालीन युग में भी यूरोप में महिलाओं को संपत्ति रखने, अध्ययन करने और सार्वजनिक जीवन में भाग लेने के राइट्स नहीं थे।
उन्नीसवीं सदी के अंत में फ्रांस में उन्हें अभी भी सार्वजनिक स्थानों पर यानी पब्लिक प्लेस पर अपना सिर ढकने के लिए मजबूर किया जाता था। इसके साथ साथ ही जर्मनी के कुछ हिस्सों में एक पति को अपने पत्नी को बेचने का भी अधिकार था। यहाँ तक कि बीसवीं सदी की शुरुआत में भी महिलाएँ यूरोप और ज़्यादातर संयुक्त राज्य अमेरिका में न तो वोट दे सकती थी और न ही निर्वाचित पद पर रह सकती थी। औरतों को आदमियों के साथ काम करने से भी रोका गया, फिर चाहे वो पिता हो, भाई हो, पति हो, कानूनी एजेंट हो या फिर बेटा ही क्यों ना हो। यहाँ तक कि मैरिड औरतें अपने हस्बैंड की परमिशन के बिना अपने बच्चों पर कंट्रोल तक नहीं रख सकती थी। इसके अलावा उन्हें शिक्षा के भी अधिकार नहीं थे। उन्हें ज़्यादातर व्यवसायों से प्रतिबंधित कर दिया गया था। बस इन सबको देखते हुए महिलाओं के लिए राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक अधिकारों को समान रूप से परिभाषित करने के लिए, उन्हें स्थापित करने के लिए, समान अवसर प्राप्त करने के लिए और उनका बचाव करने के इरादे से नारीवाद का जन्म हुआ। भारतीय नारीवादियों ने तो भारत के पितृसत्तात्मक समाज के अंदर विशेष मुद्दों यानी खास मुद्दों पर जैसे कि वंशानुगत कानून और सती प्रथा के खिलाफ भी लड़ाइयाँ लड़ी। यानी नारीवादी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था पितृसत्तात्मक को जड़ से खत्म करना, क्योंकि पितृतंत्र से सिर्फ महिलाओं को ही नहीं बल्कि पुरुषों को भी नुकसान होता है। इसलिए नारीवाद का उद्देश्य पितृतंत्र को खत्म करके मातृसत्ता को स्थापित करना तो बिल्कुल नहीं है, बल्कि इसका सीधा सा उद्देश्य पुरुष और महिला दोनों के लिए समान अधिकार की वकालत करना है। क्योंकि नारीवाद जो है ना वो समानता पर जोर देता है, न कि महिला की श्रेष्ठता पर। नारीवाद ये बिल्कुल नहीं मानता कि महिला पुरुष होने की तुलना में महान या बेहतर है। इसलिए यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि नारीवाद का उद्देश्य पुरुषों को नीचा दिखाना, उनको अनदेखा करना बिल्कुल नहीं है। यानी नारीवाद का उद्देश्य ये बिल्कुल नहीं है कि हमें यानी किसी एक लिंग से सत्ता को छीनकर दूसरे लिंग को सौंप दी जाए। नारीवाद का अर्थ ये है कि एक महिला जो करना चाहती है, जीवन में जो बनना चाहती है, उसे उन सब की आज़ादी मिले। नारीवाद एक आंदोलन है स्त्री द्वेष और महिलाओं के शोषण के खिलाफ। लेकिन अगर देखा जाए तो हकीकत ये है कि आज भी नारीवाद को एक विवाद के रूप में देखा जाता है। शायद ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कई लोगों ने इसे गलत तरीके से परिभाषित किया है। इसीलिए आज भी कई लोग नारीवाद बोलने से कतराते हैं और कुछ लोगों के लिए तो फेमिनिस्ट एक गाली के समान है और ये गाली उन औरतों को दी जाती है जो उनके अनुसार समाज को बिगाड़ रही है। ये जो गालियां हैं ये इस पितृसत्तात्मक समाज को औरतों के लिए सही लगती है क्योंकि उनको लगता है कि नारीवाद सिर्फ औरतें ही होती है। इसलिए नारीवाद के अनुसार स्त्रियां ऐसा समूह, ऐसा ग्रुप है जिनका हित पुरुषों के हितों के विरुद्ध है। ये हित सारी औरतों को एक भगिनी समाज यानी सिस्टरहुड के रूप में संगठित होने की प्रेरणा देता है, जो वर्ग और प्रजाति यानी क्लास और रेस की सीमाओं से परे हैं। मतलब ये कि फीमेल्स में फिर चाहे कोई अमीर हो या गरीब, उच्च जाति की हो या फिर निम्न जाति की, श्वेत हो या अश्वेत, इस टाइप के सारे अंतर को भुलाकर सब फीमेल्स को एकजुट होकर अपनी मुक्ति के लिए संघर्ष करना चाहिए। यानी फीमेल्स को एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेना चाहिए अपने अधिकारों के लिए। नारीवाद पुरुष के मुकाबले नारी की स्थिति, भूमिका और अधिकारों से गहरा संबंध रखता है, जो नारी के प्रति होने वाले अन्याय पर फोकस करता है और इसके लिए क्या उपाय किए जाए इस पर विचार करता है। नारीवाद का दावा है कि प्राचीन तथा वर्तमान समाज के अंदर महिलाओं को अपने स्त्री होने के कारण अन्याय सहन करने पड़े हैं और आज भी उनके साथ अन्याय ही हो रहा है।
यहाँ पर ये जो स्त्री वर्ड है, इसका मतलब ये है कि फीमेल का जो बॉडी स्ट्रक्चर है, उसकी जो शारीरिक बनावट है, उसके आधार पर बहुत सारी घटनाएं होती है, बहुत सारे अन्याय होते हैं औरत पर। और ये भी माना जाता है कि महिलाएं शारीरिक रूप से कमजोर होती हैं, इसलिए वो ऐसा वैसा भारी काम नहीं कर सकती। इस वजह से उन्हें लंबे टाइम से टॉर्चर किया जा रहा है। इसीलिए नारीवाद का उद्देश्य समाज में महिलाओं की स्थिति के खास कारणों का पता लगाना है, क्योंकि नारीवाद का ये तर्क है कि ये जरूरी नहीं है कि पुरुषों और महिलाओं की जैविक संरचना और विशेषताओं में कोई सीधा जुड़ाव हो, क्योंकि बचपन में पालन पोषण के टाइम से ही मेल फीमेल के बीच कुछ खास तरह के अंतरों की नींव डालने की कोशिश की जाती रही है और फिर उन्हें बरकरार रखा जाता है। इसीलिए नारीवाद का उद्देश्य लिंग आधारित इस भेदभाव को खत्म करना भी है। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो हम भी मानते हैं कि हमें यानी लड़के और लड़कियों को इस तरह से सिखाया या एजुकेट किया जाता है कि उनके बीच व्यवहार, खेलकूद, पहनावे आदि के आधार पर अंतर कायम हो जाए। और ऐसा करने का मतलब सिर्फ इतना होता है कि लड़का या लड़की खुद को समाज के जरिए पहले से तय जेंडर की भूमिका में डाल ले। अब हम नारीवादी लेखिकाओं की लेखन से समझते हैं कि नारीवाद क्या है। Feminist writer Simone de Beauvoir ने इस बारे में लिखा है कि कोई जन्म से ही औरत नहीं होती, बल्कि औरत बना दी जाती है। उन्होंने कहा कि कुदरत ने मर्द और औरत में केवल प्रजनन का फर्क किया है, ये कुदरत ने नहीं बताया कि कौन नौकरी करेगा और कौन खाना बनाएगा। वहीं भारत के प्रसिद्ध नारीवादी कमला भसीन कहती है कि नारीवादी होने का ये मतलब नहीं है कि आपको बदलना होगा कि आप कौन हैं, आप कैसे कपड़े पहनती हैं या फिर आप कितना मेकअप करती हैं। नारीवाद सिर्फ महिलाओं के लिए ही नहीं है, बल्कि कोई पुरुषवाद भी नारीवाद हो सकता है, क्योंकि हर वो इंसान नारीवादी है जो ये मानता है, जो ये विश्वास करता है कि महिलाओं और पुरुषों को समान अवसर दिए जाने चाहिए और समान अधिकार दिए जाने चाहिए। नारीवाद केवल महिलाओं के साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाती, बल्कि पुरुषों के लिए भी आवाज़ उठाती है। यहीं पर अब नारीवाद को लेकर कुछ अफवाहें भी हैं, जैसे लोगों का मानना है कि नारीवादी होने का मतलब पुरुषों का विरोध करना है, लेकिन सच में ऐसा बिल्कुल नहीं है। नारीवाद पुरुषों की अनदेखी बिल्कुल नहीं करता, बल्कि ये सिर्फ पुरुषों और महिलाओं की समानता की बात करता है। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि नारीवादी धर्म के खिलाफ होती है, नारीवादी परिवारों को तोड़ती है और नारीवाद विचारधारा पाश्चात्य संस्कृति की उपज है। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ लोगों की सोच है, क्योंकि नारीवादी न तो धर्म और न संस्कृति के खिलाफ है और न ही परिवार को तोड़ती है, बल्कि नारीवादी परिवारों के बीच बराबरी का दर्जा चाहती है। इसके साथ साथ नारीवादी पश्चिम से आई विचारधारा नहीं है, बल्कि ये विचारधारा है जिसे टाइम टाइम पर अलग अलग वर्ग और समुदायों ने अपनाया है। नारीवाद सबके लिए और हम सबको नारीवादी होना चाहिए, क्योंकि कमला भसीन की ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि ऐसी औरतें भी होती है जो दूसरी औरतों के साथ गलत करती है और ऐसे मर्द भी होते हैं जो दूसरी औरतों के साथ अच्छा करते हैं। समस्या मर्द होने में नहीं बल्कि सोच में है। तो दोस्तों यहाँ तक तो आपके समझ में आ गया होगा कि नारीवाद क्या है और नारीवादी कौन होते हैं। अब हम आगे बात करेंगे कि नारीवाद कितने प्रकार का होता है और कौन-कौन से होते हैं। नारीवाद मूल रूप से तीन प्रकार के होते हैं।
पहला है उदारवादी नारीवाद, दूसरा है समाजवादी या मार्क्सवादी नारीवाद और तीसरा है उग्रवादी या कट्टरपंथी नारीवाद। उदारवादी नारीवाद जो है वो ये मानता है कि व्यक्तियों को अपनी प्रतिभा विकसित करने और अपने हितों को आगे बढ़ाने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए। उदारवादी नारीवाद महिलाओं की समानता को समाज के पुनर्गठन की जरूरत के रूप में नहीं देखते, लेकिन फिर भी वो ये मानते हैं कि महिलाओं के अधिकारों और अवसरों का विस्तार होना चाहिए। एक्चुअली नारीवाद जो लोग होते हैं ना, वो मेनली तो कानून के जरिए फीमेल्स के लिए अवसरों की रक्षा पर ध्यान देते हैं। जैसे उन्नीस सौ बहत्तर में समान अधिकार संशोधन पारित होना उदारवादी नारीवादियों के एजेंडे के लिए एक बड़ा कदम था, जो ये कहता है कि कानून के जरिए अधिकारों की समानता संयुक्त राज्य अमेरिका या किसी भी राज्य द्वारा सेक्स के कारण कम नहीं की जाएगी। अब दूसरा है समाजवादी या मार्क्सवादी नारीवाद। समाजवादी नारीवाद जो है वो कार्ल मार्क्स के विचारों से विकसित हुआ है, इसीलिए इसे मार्क्सवादी नारीवाद भी कहा जाता है, जिन्होंने कम संख्या में पुरुषों के हाथों में सत्ता को केंद्रित करके पितृसत्ता को बढ़ावा देने के लिए पूंजीवाद को दोषी ठहराया। क्योंकि समाजवादी नारीवादियों का ये मानना है कि पारंपरिक परिवार पूंजीवादी व्यवस्था पर आधारित है, जहां महिलाएं घर पर रहती है और पुरुष काम करते हैं। समाजवादी नारीवाद एक आंदोलन है जो हमारी अर्थव्यवस्था के समाजवादी सुधारवादियों के जरिए पूंजीवाद को समाप्त करने पर जोर देता है। एक्चुअली मेन बात क्या है कि जो समाजवादी नारीवाद है ना, उसका तर्क है कि पूंजीवाद लिंगवादी की जो स्थिति है उसे मजबूत और समर्थन करता है, क्योंकि पुरुष अपनी शक्ति और धन को दूसरे पुरुषों के साथ बांटने के लिए ज्यादा इच्छुक होते हैं। मतलब महिलाओं को लगातार कम मौके और कम संसाधन दिए जाते हैं। इससे क्या होता है कि महिलाएं पुरुष के कंट्रोल में रहती हैं। ये जो समाजवादी नारीवाद है ये अर्थशास्त्र और राजनीति पर फोकस करता है। मतलब ये इस बात पर ध्यान दिलाता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में महिलाओं को आमतौर पर उसी काम के लिए केवल 70 सेंट का भुगतान किया जाता था, जिसके लिए पुरुषों को एक डॉलर दिया जाता था। मतलब ये कि जिस काम के लिए पुरुषों को एक रुपया दिया जाता था, उसी काम के लिए महिलाओं को 70 पैसे दिए जाते थे। इसीलिए मार्क्सवादी नारीवादियों का मानना है कि महिलाओं की मुक्ति हासिल करने का तरीका उस पूंजीवाद समाज को खत्म करना है जो महिलाओं की मेहनत को अवैतनिक होने की परमिशन देता है। अवैतनिक यानी जिसका वेतन या पारिश्रमिक या मजदूरी न ली जाती है न दी जाती है। अब तीसरा नारीवाद है कट्टरपंथी नारीवाद। माना जाता है कि कट्टरपंथी नारीवाद एक आंदोलन है जो ये मानता है कि लिंगवाद समाज में इतनी गहराई से जड़ें जमा चुका है कि इसका सिर्फ एक ही इलाज है कि लिंग की जो अवधारणा या सोच है उसे पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए। कट्टर नारीवाद को या उग्र नारीवाद को कभी-कभी रेड फेम्स के नाम से भी जाना जाता है। कट्टरपंथी नारीवादियों का कहना है कि समाज पितृतंत्र है। पितृतंत्र या पितृसत्ता क्या होती है ये मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ। पितृसत्ता में क्या होता है कि पुरुषों के पास यानी आदमियों के पास में महिलाओं की तुलना में सामाजिक शक्ति बहुत ज्यादा होती है और वो महिलाओं पर अत्याचार कर कर उन्हें नुकसान पहुंचाते हैं। उदारवादी जो नारियां हैं वो आदमियों के बराबर होना चाहती हैं ताकि उन पर आदमियों द्वारा अत्याचार ना हो सके। कट्टर नारीवाद का कहना है कि बीडीएसएम और लिंग भूमिकाएं मौजूद नहीं होनी चाहिए।
क्योंकि वो पितृसत्ता का हिस्सा है। कट्टरपंथी नारीवाद यौन क्रियाओं को खरीदने और बेचने में विश्वास नहीं करती, जिसे आमतौर पर वैश्यवृत्ति कहा जाता है। कट्टरपंथी नारीवाद भी बलात्कार और घरेलू हिंसा को खत्म करने में विश्वास रखता है। आधुनिक पश्चिमी नारीवाद आंदोलन का इतिहास तीन लहरों में विभाजित है। मतलब आधुनिक नारीवाद जो आंदोलन है वो थ्री वेव्स यानी तीन लहरों या तीन चरणों में बटा हुआ है। फर्स्ट लेयर जो थी वो 19वीं 20वीं सदी की शुरुआती दौर था, जिसमें यूके और यूएसए की महिलाओं के लिए सेम अनुबंध, वैवाहिक पालन पोषण और संपत्ति के अधिकारों को बढ़ावा देने पर फोकस किया गया। इसके शुरुआती दौर में महिलाओं के मताधिकार आंदोलन शामिल थे, जो महिलाओं के वोट देने के अधिकार पर फोकस करते थे, क्योंकि इस दौर में महिलाओं ने वोट देने, संपत्ति रखने और शिक्षा के अधिकार की मांग की। महिला नारीवाद की पहली लहर 1950 से 1960 तक मौजूद रही। इसीलिए पहली लहर को चुनावों में महिलाओं के वोट देने के अधिकार की लड़ाई को मताधिकार आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। 19वीं सदी के अंत तक ये एक विश्वव्यापी आंदोलन बन गया था और तभी से नारीवाद और नारीवादी आंदोलन शब्दों का प्रयोग किया जाने लगा। हालाँकि 1920 के दशक तक आते आते ज्यादातर यूरोपीय देशों और उत्तरी अमेरिका में महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल गया था। लगभग उसी टाइम से महिलाएँ कम्युनिस्ट, समाजवादी और सामाजिक लोकतांत्रिक पार्टियों में भाग लेने लग गई थी, क्योंकि इस वक्त तक महिलाएँ घर से बाहर जाकर कारखानों, कंपनियों और कार्यालयों में काम करने लग गई थी। दोस्तों, 20वीं सदी की शुरुआत में महिलाओं को पहली बार विश्वविद्यालय जाने की परमिशन दे दी गई थी। लेकिन फिर क्या हुआ, जब फांसीवाद पार्टियों ने सत्ता हासिल की तो नारीवादी आंदोलन को बंद करा दिया और उस पर प्रतिबंध लगा दिया। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद महिलाओं ने फिर से एक होना शुरू कर दिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि उन्हें जल्दी ही ज्यादातर यूरोपीय देशों में समान राजनीतिक अधिकार मिल गए। अब दूसरी लहर जो महिला मुक्ति आंदोलन था वो 1960 के दशक में शुरू हुआ, जिसने महिलाओं के लिए कानूनी और सामाजिक समानता के लिए अभियान चलाया। क्योंकि 1960 के दशक में जो कम आय वाली महिलाएँ थी वो ज्यादातर धोखे या जबरदस्ती के जरिए नसबंदी की शिकार थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि दूसरी लहर के समाजवादी नारीवाद ने सार्वजनिक और निजी अन्याय पर यानी सभी महिलाओं और खुद पर हो रहे अन्याय पर ध्यान देना शुरू किया। हालाँकि नारीवाद की दूसरी लहर में एक उल्लेखनीय अनुभव हुआ और वो ये था कि पुरुष पितृतंत्र का अंत होने का आभास होने लगा। मतलब अब महिलाएँ पूरी तरह से राजनीति में भाग लेने लगी थी, क्योंकि उन्हें शिक्षा और संपत्ति का मालिक बनने का अधिकार जो मिल गया था। मतलब नारीवाद की इस दूसरी लहर का जो मेन लक्ष्य था, मेन मकसद था, वो ये था महिला मुक्ति हासिल करना। और ये कैसे किया जाए इसके बारे में अलग-अलग लोगों का अलग-अलग विचार थे, क्योंकि उदारवादी जो नारीवाद था वो बेहतर कानून, समानता, स्कूल्स, चर्च और मीडिया जैसे संस्थानों में सुधार चाहती थी। लेकिन इधर कट्टरवादी नारीवादियों का ये मानना था कि महिलाओं की असमानता का मेन कारण है पितृतंत्र, क्योंकि आदमी एक समूह के रूप में, एक ग्रुप के रूप में औरतों पर अत्याचार करते हैं। इसीलिए नारीवादी नारियों ने आदमियों के द्वारा महिलाओं पर किए गए हिंसा पर फोकस किया और फिर फैमिली में हिंसा और बलात्कार जैसे टॉपिक्स पर बात करना शुरू कर दिया।
नारीवाद की दूसरी लहर के ज़रिए विज्ञान के नए क्षेत्र भी सामने आए। अब बात करते हैं नारीवाद की तीसरी लहर की। नारीवाद की जो तीसरी लहर थी, ये मुख्य रूप से 1990 के दशक में अमेरिकी आंदोलन के बारे में बताती है और इसके साथ ही नारीवाद के अंत की घोषणा करने वाले रूढ़िवादी मीडिया और राजनेताओं की प्रतिक्रियाओं को पेश करती है। तीसरी लहर की जो नारीवाद है, वो अपने विचारों को बढ़ावा देने और गतिविधियों को चलाने के लिए मीडिया और पॉप संस्कृति का पूरी तरह से यूज़ करती है। ये जो तीसरी लहर थी, ये नारीवाद के जिन मेन मुद्दों पर फोकस करती थी, वो थे यौन उत्पीड़न, घरेलू हिंसा, पुरुषों और महिलाओं के बीच वेतन अंतर, खाने के विकार, शरीर की छवि, यौन और प्रजनन का अधिकार, सम्मान अपराध और महिला जननांग विकृति। अब बात करते हैं चौथी लहर की, जिसे हम साइबर नारीवाद और नेटवर्क युक्त नारीवाद कहते हैं। साइबर Feminism शब्द का जो यूज़ है, वो जनरली इंटरनेट, साइबर स्पेस और न्यू मीडिया के सिद्धांत आलोचना और उपयोग में रुचि रखने वाले नारीवादियों के काम का वर्णन करने के लिए किया जाता है। ये शब्द और आंदोलन थर्ड वेव नारीवाद से बना है। ये जो साइबर नारीवाद है, इसे नेटवर्क नारीवाद का ही प्रकार माना जाता है, जो जनरली इंटरनेट पर नारीवाद को सामने लाता है, जैसे महिलाओं के खिलाफ लिंगवाद, स्त्री द्वेष या लिंग आधारित हिंसा के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए लोगों को एक करना। जैसे इसका उदाहरण है 2017 में ऑनलाइन आंदोलन मीटू, जो हॉलीवुड के डायरेक्टर हार्वे विंस्टीन के मामले में पूरी दुनिया की महिलाओं ने सोशल नेटवर्क पर अपनी प्रतिक्रिया दी थी, जिन पर फ़िल्म उद्योग में महिला कर्मचारी के यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया गया था। तो इस तरह नारीवाद मेनली तीन चरणों में बटा हुआ था। अब भारत में नारीवाद की शुरुआत सबसे पहले किसने की? नारीवाद एक पहल के रूप में महाराष्ट्र में महिलाओं के अधिकारों और शिक्षा की अगुवाई करके स्वतंत्र रूप से शुरू हुआ था। सावित्रीबाई फूले, जिन्होंने भारत में लड़कियों के लिए पहला स्कूल शुरू किया 1848 में, और ताराबाई शिंदे, जिन्होंने अठारह में भारत का पहला नारीवाद पाठ स्त्री पुरुष तुलना यानी आदमी और औरत के बीच की तुलना लिखा था।